प्यारे बच्चो आप सभी का अमर्ट चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियों में से इसован्पी 잘못 के ह análकicon के लिए हिंदी का एक जबरश्त वीडियों लीकर शुका आप सभी संबल रिक्वेस्ट है इस इंपोर्डेंट वीडियो को लाइक कर देना अगर चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना आए दोस्तों सबसे पर हम यह समझ लेते हैं कि रस से संबंदित जो भी कोशन आते हैं हमारा किस प्रकार के कोशन पूछा जाता है सबसे सबसे प्रकार करने वाले हैं प्रशन हमारा दिया गया कि हासरस अथवा करूर रस में से किसी एक रस का अस्थाई भाव लिखते हुए उसका उदाहरण भी दिजिए दोस्तों यह जो टॉपिक है यह जो क्वेशन है बोड के पेपर हर साल देखने को मिल जाएगा ठीक है इ प्रकार कैरण में सबस्तों कि नीखोगे कि हास से रस का अस्थाई भाव होता है घै जब कि किसी भी वस्तु या बjasतिक ब्रॉब्यक्ति को पैन्सीहें और रहा भाब कर पाई लहां पर जो बहुब्रॉस्त होगा ठीक है इसका अग्जाम्बल चार्वार देख सकते हूं कि मुनही मोह, मन हाथ पराए, हसाही संभुगती, गन अति सच चुपाए, जदपी सुनही मुन अट परिट बानी, समुजी न पराई बुधि ब्रमसानी, ठीक है, ये जो एक्जामपल साथी हो, हास रस के एक्जामपल है, और बोडी के पेपर में हर साल पूछा जाता है, ठी पूछता है कि हास से रस का अस्थाई भाव क्या होता है, तो हास होता है, हसी होता है, रस कौन सा होता है, हास से होता है, और इसका अनभाव होता है, हसना, ठीक है, इस बात को भी आप लोगो किलियर करना है, ठीक है, अब आगे दोस्तों हम ये समझ लेते हैं, कि करूर रस क किस प्रकार दे सकते हैं इसको भी सबसे पहले समझ लेते हैं उसके बाद अलंकार को समझेंगे उसके बाद चंद को भी समझ लेंगे तो हम इसका परिभास किस प्रकार देंगे कि करूड रस का अस्थाई भाव सोख होता है सोख नामक अस्थाई भाव जब विभाव और संच कदीश ठीक है तो यह जो यह जुख न रहे है कारूर रस का थिक है इसमें मतलब मने कोई भी मनें इसके सर्प के बारे में बोला गया है था कि उसके मणी को गई है तो जहां पर इस परकर आप में ऐसा रही है तो जहां हो जागे स्मृति याद करना या बिसाद ठीक है या इत्याद हो जाए ठीक है अब दोस्ता हम यह समझ ने कि अलंकार तो अलंकार क्या होता है कि आपको तुसमें परकार को आपको निकल डिखना है canister ya को मने तुंदरता सुंदरता पढ़ाने के लिए गहने किया सकता होती एग है तारीकसे अलों सुरंड के समांधर्म पर एक वस्तु की समनता या तुलना की जाती है किसे दूसरी वस्तु से तो वहाद पर उप्मा अलंकार माना जाएगा जैसे यहां पर दोखो दो चीज़ का यहां पर आपस में compare किया गया है राधा के चरन का पैर है गुलाब का फूल होता है उसी प्रकार कोमल है ठीक है इस बात को ध्यान में रखिएगा अब यहां पर रूपा कलंकार हो भी समझ लेते हैं यहां उपमे में उपमां की तरहित अरूप होता है वहां पे रूपा कलंकार होगा प्रेक्षा लंगार हो गया है तो यह क्या हो जाएगा आपका उत्प्रेक्षा अलंकार कंतरगत आएगा ठीक है समझ में आ गया अब दोस्तों हम यह समझे लेकर कि चंद क्या होता है यह जो टापिक है बोड़ी के पेपर हो हर एक साल पूछा जाता है बाई कि रोला अथवा सोठा में से किसी एक चंद का लक्षण और एक्जामपल लिखिए त्यक मैं आपको दोनों बताऊंगा रोला भी बताऊंगा इसलिए वीडियो को सुरुष लेकर करें तक जरूर देखना ठीक है तो रोला क्या होता है तो रोला एक स्था मात्रिक छंद होता है इसमें परतेक चरण में 11-11 मत्राएं और बिराम पर यती होता है तो कि 24 मत्राएं कुल मिलाकर करके होती है ठीक है एक्जामपल के तोर पर आप देखोगे कि जीती जाती हुई जिन्होंने भारत भाजी निजबल से बलमेट भी धर्मी मुगल कुराजी जिनके आगे ठर सके जंगी न जहाजी है ये वही प्रसीत छत तरह तरह मत्राएं रहेंगे ठीक है तो इस बातको द्यान में रखना है और आगे हम देखेंगे सोठा सोठा जस्ट उसका अपोजिट होता है सोठा अर्दसमात्रिक छन्द होता है इसमें भी चार्चण होते हैं लेकिन इसके प्रथम तथा तरतीय चरण में 11.11 होती है और चांपल के तोर पर यहां पर देख रहे हो कि जही सुम्रत सीधी होई गड़नाय करिवर बदन करहूं अनुग्रह सोई बुधिरासी सुभ गुन सदन ठीक है तो इस प्रकार से साथ यह जो टापिक है वोड के पेपर के लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है इसलिए आप बार समय ना आया तो दो तिन बार वीडियो को देख लो आपको पूरा-पूरा समाज में आ जाएगा थीक है तो दोस्तों आज के लिए बस नहीं अगर यह वीडियो आप सभी को अच्छी लागी होगी है तो वीडियो को लाइक करदेना अगर चैनल पने हो तो मत्रूम